हेलो स्टूडेंट, हमारा हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। आज हम निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के प्रावधान का जो अधिनियम है उसका सेकंड पार्ट है। इस नियम के कुछ प्रावधान थे, वो प्रावधान निम्न है। जैसे कि इस नियम में में कुछ प्रावधान किए गए थे, वह प्रावधान निम्न है। पहला जो प्रावधान रखा गया था कि आयु के आधार पर प्रवेश, किसके आधार पर? आयु के आधार पर प्रवेश एवं उस आयु के आधार पर प्रवेश दे रहे हैं और उस प्रवेश उस बच्चे को फिर उस विशेष प्रशिक्षण की सुविधा भी की गई है। एवं दूसरा जो प्रावधान था वो था निःशुल्क शिक्षा, यानी कि शिक्षा में किसी भी प्रकार का व्यय बालक द्वारा नहीं किया गया, पूरा जो व्यय है वो सरकार करेगी। फिर है तीसरा है शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए मानकों को विकसित करना और लागू करना। जो शिक्षक हैं उनके प्रशिक्षण के लिए मानकों को विकसित करना है और लागू करना है। तीसरा था नेक्स्ट जो प्रावधान रखा गया था वह प्रावधान है प्राइवेट स्कूल में पहली कक्षा में, जो प्राइवेट स्कूल है उनमें पहली कक्षा में जो में है वो दुर्बल एवं अभावग्रस्त समूह के उस समय के बालकों की, जब दुर्बल वर्ग है और अभावग्रस्त समूह है उस समूह के पहली कक्षा में कुल बालकों की संख्या के कम से कम कितने प्रतिशत, 25 प्रतिशत बालकों की निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान रखा गया है। तीसरा है किसी भी बालक को आयु के सबूत न होने पर, किसी भी बालक किसी भी बालक को आयु के सबूत न होने पर भी किसी भी विद्यालय में प्रवेश से इनकार नहीं किया जा सकेगा, यानी कि उसका सबूत नहीं हो तो भी उसको प्रवेश देना पड़ेगा। फिर इसके बाद किया गया था कि शिक्षकों द्वारा प्राइवेट ट्यूशन या प्राइवेट शिक्षण क्रियाकलाप में स्वयं को नहीं लगाएगा। इसके बाद है कुछ प्रावधान और हैं, वो है कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा एक से पाँच तक यदि तक के विद्यालयों में यदि साठ बालक है तो साठ बालकों पर दो टीचर हो, दो शिक्षक होंगे। फिर साठ इकसठ से लगाकर नब्बे तक के नब्बे तक के जो विद्यार्थी हैं वहाँ पर तीन शिक्षक होंगे और इक्यानवे से एक सौ बीस तक के विद्यार्थी हैं वहाँ पर चार शिक्षक और एक सौ इक्कीस से लगा करके दो सौ के मध्य हैं तो पांच टीचर होंगे और डेढ़ सौ बालक यानी कि एक सौ पचास बालकों से के ऊपर बालक हैं तो वहाँ पर एक पूर्णकालिक शिक्षक प्रधानाध्यापक होगा और पांच शिक्षक होंगे और 200 से ऊपर यदि छात्र हैं तो वहाँ पर छात्र शिक्षक जो अनुपात है वह है चार चालीस अनुपात एक रहेगा, चालीस विद्यार्थी और एक शिक्षक होगा। और इसमें क्या है, चालीस जो है वो प्रधानाध्यापक को छोड़ करके और छः से आठ के लिए, छः से आठ के लिए कक्षा छः से आठ के लिए में कम से कम प्रति कक्षा एक शिक्षक अनिवार्य है, प्रति कक्षा एक शिक्षक अनिवार्य है। उसमें प्रति समय एक शिक्षक है तो तीन शिक्षक अनिवार्य हैं। भाषा का एक तो, दूसरा है गणित और विज्ञान का और तीसरा है सामाजिक अध्ययन का। फिर सेकंड प्रावधान है इसमें कि पैंतीस बालकों पर, प्रत्येक पैंतीस बालकों पर कम से कम एक शिक्षक का अनिवार्य होगा। दूसरा कि सौ से ऊपर यदि बालक हो जा के बालक प्रवेश लेते हैं तो इसमें एक पूर्णकालीन प्रधानाध्यापक, एक अंशकालीन जो शिक्षकों का वो है, और अंशकालीन शिक्षकों का वो कौन सा है? कला शिक्षा, स्वास्थ्य, शारीरिक शिक्षा, कार्य शिक्षा का होगा। इसके अलावा तीन शिक्षक हैं वो गणित विज्ञान गणित विज्ञान का, दूसरा सामाजिक अध्ययन का और तीसरा है भाषा का। ये जरूरी है, ये होंगे। और इसके बाद कुछ प्रावधान और किए गए थे। कक्षा एक से पाँच तक जो है उसमें कार्य दिवस की संख्या रखी गई थी उन्होंने 200 कार्य कार्य दिवस, कितने जो शिक्षण घंटे थे वो कितने थे? 200 कार्य दिवस थे। और कक्षा 6 से 8 के लिए 220 कार्य दिवस रखे गए थे। कक्षा 1 से 8 तक के लिए प्रति वर्ष, कक्षा 1 से 8 तक के लिए प्रति वर्ष शैक्षणिक जो वर्ष रखा गया था वो शैक्षणिक वर्ष कितने घंटे का था? 1000 शिक्षण घंटे का था। इसके बाद शिक्षक के लिए प्रति सप्ताह, शिक्षक के लिए प्रति सप्ताह कार्य घंटे की जो न्यूनतम संख्या थी वो न्यूनतम संख्या है 45 घंटे प्लस उनके तैयारी के घंटे भी शामिल किए गए हैं। यह जो प्रश्न है वो अक्सर बार बार आता रहता है। तो क्या है, शिक्षक के लिए जो प्रति सप्ताह कार्य घंटे की जो न्यूनतम संख्या है वो कितनी है? 45 शिक्षण घंटे प्लस तैयारी के घंटे भी शामिल हैं। निःशक्त बालकों के लिए, जो निःशक्त यानी विकलांग बालक है, निःशक्त बालक है, उन बालकों के लिए समावेशी शिक्षा का प्रावधान किया गया है। और अनामांकित और ड्रॉप आउट जो बालक हैं, अनामांकित और ड्रॉप आउट बालकों को उनकी ड्रॉप आउट बालकों को बालकों को उनको उनकी आयु के अनुसार कक्षा में प्रवेश तथा अन्य बालकों के समान रहने के लिए विशेष प्रशिक्षण की सुविधा की गई है। यानी कि जो अनामांकित है, यानी कि विद्यालय से नहीं जुड़े हुए और ड्रॉप आउट है, बालक विद्यालय में पढ़ रहे थे, छोड़ दिया था, उन बालकों को भी उनकी आयु के अनुसार कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा तथा अन्य बालकों के समान रहने के लिए उनको विशेष प्रशिक्षण के माध्यम से उनको उस कक्षा के उन बालकों के समान लाया जाएगा। फिर बालकों का जो मूल्यांकन रखा गया था वो कैसा था? बालकों का सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का प्रावधान किया गया था। प्रत्येक राजकीय विद्यालय में यानी कि इस प्रावधान के तहत प्रत्येक राजकीय विद्यालयों में कौन सा विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन आवश्यक माना आवश्यक था। इसके बाद है शिक्षकों के शिक्षण के अतिरिक्त, शिक्षणों को शिक्षकों से शिक्षण के अतिरिक्त चुनाव, जनगणना और आपदा प्रदान आदि को छोड़ करके अन्य किसी भी प्रकार के कार्य में नहीं लगाया कराया जाए जाना है। और विकलांग जो बच्चे थे उन बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार था, वो शिक्षा जो मुफ्त शिक्षा का अधिकार था उसकी उम्र बढ़ा करके 18 साल रखी गई है। धन्यवाद। यदि हमारा यदि हमारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इस धन्यवाद।